जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां चंद्रबदनी। मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से मैं पंडित दीपक उपाध्याय देवभूमि उत्तराखंड से आपके अपने चैनल chanderbadni bhakti ras चैनल में सभी का स्वागत करता हूं और मां भगवती से करबद्ध प्रार्थना करता हूं कि मां भगवती आपके समस्त विघ्न बाधाओं का हरण करें और आपके समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें। तो chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से आज हम बात करेंगे वृष राशि के जातकों के बारे में कि वृष राशि के जातकों का कैसा रहेगा मार्च 2023 और मार्च के महीने में कौन-कौन से ग्रह जो हैं वह करेंगे गोचर, तो उस पर बात करेंगे। और शनि महाराज का होगा उदय, शनि महाराज 6 मार्च को होंगे उदय, तो सभी 12 राशियों पे क्या असर पड़ेगा इन गोचरों का और शनि महाराज का उदय का। और अंतिम में बात करेंगे एक सुंदर से उपाय की, तो कौन सा उपाय करने से इस महीने को आप बहुत ही आनंददायक बना सकते हैं। और हमारा जो सनातन धर्म है, सनातन धर्म के अनुसार नव वर्ष भी जो है वह नव संवत्सर भी जो है इस मार्च के महीने में ही आरंभ, प्रारंभ हो जाएगा। तो सर्वप्रथम हिंदू सनातन धर्म के अनुसार नव वर्ष की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी को, आपकी समस्त मनोकामनाओं को भगवान पूर्ण करें, यही माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं। तो आप वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें, अपने इष्ट मित्रों के साथ वीडियो शेयर करना ना भूलें। जो पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आगे आने वाली वीडियो समय समय अनुसार आप तक पहुंचती रहे। तो अब ज्यादा देर न करते हुए बात करते हैं वृष राशि के और मार्च के महीने में कौन-कौन से ग्रह राशि परिवर्तन गोचर करेंगे उस पर भी चर्चा करते हैं। तो अंग्रेजी मत के अनुसार मार्च का तीसरा महीना होता है और हिंदू सनातन धर्म के अनुसार जो है नव संवत्सर बीस दो हजार अस्सी का प्रारंभ हो जाएगा। चैत्र महीने, चैत्र महीने की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से नव वर्ष आरंभ हो जाएगा। और मार्च के महीने में जो है कई प्रकार के व्रत त्योहार भी मनाए जाएंगे, जिसमें से होली, चैत्री नवरात्र, चैत्र पक्ष चैत्र के नवरात्रि और रामनवमी भी इसी महीने मनाई जाएगी। तो रामनवमी का त्योहार भी मनाया जाएगा। तो इसके अलावा मार्च के महीने में कई ग्रह जो हैं वह गोचर करेंगे, जिनका प्रभाव सभी 12 राशियों के जातकों पर देखने को मिलेगा। और 6 मार्च 2023 को सर्वप्रथम सु-, शनि महाराज जो हैं वह उदय होंगे, अपनी त्रिकोण राशि कुंभ राशि में उदय होंगे। और 12 मार्च को शुक्र का मेष राशि में गोचर होगा, 13 मार्च को मंगल का मिथुन में, 15 मार्च को सूर्य का मीन राशि में गोचर होगा। फिर उसके अगले दिन जो है 16 मार्च को बुध मीन राशि में आ जाएंगे। फिर महीने के अंत में बृहस्पति महाराज जो हैं वह मीन राशि में अस्त हो जाएंगे। तो जानते हैं इस मार्च के महीने में, इस मार्च के महीने में इन ग्रहों के राशि परिवर्तन से आपके राशि पे, वृष राशि के जातकों पे क्या असर देखने को मिलेगा, इस पे हम चर्चा करते हैं, तो आप वीडियो में बने रहें। तो बात करेंगे वृष राशि के जातकों के लिए, वृषभ राशि जो दूसरी राशि है, वृषभ राशि के जातकों के बारे में इस मार्च के महीने में कैसा रहेगा। तो वृषभ राशि के जातकों को मार्च के महीने में अपनी वाणी और व्यवहार पर बहुत ज्यादा नियंत्रण रखने की जरूरत आपको होगी। आपको अपनी वाणी पे और व्यवहार पर नियंत्रण रखना है। इस महीने आपको एक बात एक बात जो है वह बिल्कुल गांठ बांध करके रखनी है कि आपकी बात से ही बात बनेगी और बात से ही बात बिगड़ेगी भी, तो इसका आपको ध्यान रखना है। महीने की शुरुआत में जो है कठिन परिश्रम के बाद ही कार्यों में मन के मुताबिक सफलता और धन आपको अर्जित हो पाएगा। तो यह इस महीने जो है आपको विशेष ध्यान रखना है और कड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी। नौकरी पेशा करने वाले जो लोग हैं, वृषभ राशि के जितने भी जातक नौकरी पेशा करने वाले हैं, तो ऐसे लोगों को इस दौरान अपना काम किसी दूसरे के भरोसे छोड़ने की बजाय खुद बेहतर तरीके से करने की आपको जरूरत रहेगी। व्यवसाय से जुड़े लोगों को कोई भी बड़ी डील बहुत सोच समझ करके करनी होगी, अन्यथा लाभ की बजाय जो है हानि आपको झेलनी पड़ सकती है। महीने का दूसरा सप्ताह जो है आपकी सेहत के लिए शुभ नहीं कहा जा सकता है। इस दौरान आप जो है किसी मौसमी या किसी पुरानी बीमारी के उभरने से जो है कुछ परेशान हो सकते हैं। इस समय आपके घर परिवार और प्रेम संबंध की दृष्टि से भी देखा जाए तो यह समय जो है काफी संवेदनशील रहने वाला है आपके लिए। तो इस दौरान आपको अपने सगे संबंधियों, अपने जो आपके सगे संबंधी हैं और प्रेम संबंध को बनाए रखने के लिए उनकी भावनाओं को जो है अनदेखी करने से बिल्कुल बचना है। महीने के मध्य का समय आपके लिए कुछ राहत भरा रह सकता है। मध्य जो समय है महीने का वह आपके लिए कुछ राहत भरा होगा, कुछ अच्छा रहेगा। और परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी करने वाले छात्रों को इस दौरान कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। सत्ता सरकार से जुड़े लोगों की जो जो सत्ता सरकार से जुड़े लोग हैं उनको पदोन्नति या कोई बड़ी जिम्मेदारी भी आपको मिल सकती है। प्रेम संबंध आपके प्रगाढ़ होंगे, वैवाहिक जीवन आपका सुखमय बना रहेगा। महीने के उत्तरार्ध में अचानक से, महीने का जो उत्तरार्ध भाग होगा उसमें अचानक से आए बड़े खर्चों से आपका बजट बिल्कुल गड़बड़ा सकता है। तो ऐसे में धन का प्रबंधन करना आपके लिए उचित रहेगा।
तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। वृषभ राशि के जातकों को मार्च के महीने में इस बात का ध्यान रखना है और वृषभ राशि के जातकों का मार्च के महीने का राशिफल हमने आपको बताया। अब हम बात करेंगे एक सुंदर से उपाय की कि कौन सा उपाय आपको करना है कि इस महीने जो है आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो और सारी विघ्न बाधाएं आपकी दूर हो। तो इस उपाय को आप बहुत जरूर करें। तो आपको क्या करना है कि प्रत्येक दिन जो है, प्रतिदिन जो है पारद के शिवलिंग के, जो पारद के शिवलिंग हैं उनके समी अथवा बेलपत्र चढ़ा करके पूजा करनी है। समी के पत्ते से या बेलपत्र से आपको शंकर भगवान का पूजन करना है और रुद्राष्टकम का प्रतिदिन आपको पाठ करना है। रुद्राष्टकम का आपको प्रतिदिन पाठ करना है, जिससे भगवान भोलेनाथ जो हैं आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगे। तो यह उपाय आप जरूर करें। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। आज का वीडियो आपको हमारा कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं और अपने इष्ट मित्रों के साथ वीडियो शेयर करना ना भूलें। पुनः पुनः अगले वीडियो में आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए जय श्री राधे, हर हर महादेव शंभु।